मेरे परिवारजनों, एक तरफ आपके इस सेवक का सेवा भाव है और दूसरी तरफ Rajasthan में Congress सरकार का लूट तंत्र है। Rajasthan के किसान ने, कर्मचारी ने, व्यापारी ने, सबने ईमानदारी से टैक्स दिया, लेकिन बदले में उनको क्या मिला? टूटी फूटी सड़कें, गलियां, नालियां, बिजली का अभाव, पानी का अभाव, कमर तोड़ महंगाई और बेरोजगारी। जो पैसा गरीब मध्यम वर्ग किसान के हित में लगना चाहिए था, उसको विधायक मंत्री लूट गए। उसको खनन mafia, paper leak mafia, transfer posting mafia, इस जमात ने लूट लिया। आसपास के राज्यों में देखिए, ये Rajasthan में देखिए, उत्तर प्रदेश में पेट्रोल का दाम देख लीजिए, पड़ोस में गुजरात है उसका पेट्रोल का दाम देख लीजिए, पड़ोस में हरियाणा है उसका पेट्रोल का दाम देख लीजिए। ये तीनों राज्य Rajasthan के अगल बगल में है और तीनों राज्य में भाजपा की सरकार है। आपको यहां जो पेट्रोल डीजल का भाव पैसा देना पड़ता है, वहां उससे बारह तेरह रुपया कम है। यहां आपको बारह तेरह रुपया लीटर पर ज्यादा देना पड़ता है। ये माल चोरी किसके लिए कर रहे हो रे जादूगर? इससे आम खाने पीने के सामान से लेकर आपकी सिंचाई खेती की लागत तक कई गुना बढ़ गई है। केंद्र सरकार ने पेट्रोल के दाम घटाए, भाजपा की राज्य सरकारों ने पेट्रोल के दाम घटाए, लेकिन Rajasthan की Congress सरकार ने ऊपर से आपसे ज्यादा पैसा वसूल करके आपसे हजारों करोड़ रुपए मार लिए। जब भी आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल भराएं तो ये जरूर याद रखें कि जो पैसा आप दे रहे हैं उसका हिस्सा Congress की लूट का हिस्सा है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि तीन दिसंबर के बाद यहां जब भाजपा की सरकार बनेगी, ये पेट्रोल के दामों की कीमतों की समीक्षा होगी और जो भी गरीब मध्यम वर्ग किसान के हित में होगा वो निर्णय भी लिया जाएगा।
मेरे परिवारजनों, जहां भी Congress की सरकार होती है वहां उसकी प्राथमिकता भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद होती है। Congress कभी आपकी जरूरतों की चिंता नहीं रहती। अब तो Congress Rajasthan में नशे के तस्करों को भी बढ़ावा दे रही है। अभी हमारे साथी मुझे बता रहे थे कि हमारे लिए बहुत बड़ी चिंता का विषय है, हम अपने बच्चों को कैसे बचाएं। हर मां रात रात भर रोती रहती है, कहीं बच्चे इस बुरी आदत में न फंस जाए, ड्रोन से नशा आए, Rajasthan सरकार सोती रहे। और कहते हैं पुलिस को भी पांचों उंगली घी में हो गई है। भाइयों बहनों, ये नशा हमारे बच्चों को ही नहीं, हमारे भविष्य को भी तबाह कर देगा, बर्बाद कर देगा, एक एक परिवार को बर्बाद कर देगा। मैं आपको भरोसा देता हूं, यहां भाजपा सरकार बनते ही नशे के तस्करों पर ऐसी कार्रवाई होगी, ऐसी कार्रवाई होगी, इसे सुनकर के, देख करके और लोग भी कांप जाएं, इतनी कठोरता से काम करेंगे।